Hello friends, good morning everybody. I am Sunil Sharma, your English teacher. दोस्तों, your heartily welcome in Vivekanand online classes. आप सबका हार्दिक अभिनंदन है विवेकानंद के ऑनलाइन ऑनलाइन क्लासेज में। फ्रेंड्स, अपना जो ग्रामर पोर्शन का फ्रेमिंग क्वेश्चन वाला टॉपिक चल रहा था, फ्रेमिंग क्वेश्चन मीन्स पर्सन बनाना। पर्सन बनाते समय दो तरीके के पर्सन दुनिया में बनते हैं, या तो सहायक क्रिया से। सहायक क्रिया में प्रत्येक टेंस की हेल्पिंग वर्ब भी आ जाती है, J M R O, was were O, has O, had O, और मॉडल्स भी आ जाते हैं, क्योंकि मॉडल्स को भी एज ए सहायक क्रिया यूज़ करते हैं अपन सेंटेंस में। दोस्तों, सहायक क्रिया वाले प्रश्न बनाना मैंने बता दिया था कि जब उत्तर यस या नो से प्रारंभ हो तो हंड्रेड परसेंट सहायक क्रिया से बनेगा, और उसका सूत्र बड़ा सिंपल था। उत्तर में से आपको सबसे पहले सहायक क्रिया को ढूंढ के रखना है, फिर सब्जेक्ट, फिर मेन वर्ब, फिर ऑब्जेक्ट, फिर अदर्स, वो सब उत्तर में ही मिल जाते हैं। और बस यस और नो को उठाना होता है, जिसमें नो आ रहा है उसमें नोट को भी उठाना होता है। नाम कभी इनमें चेंज होते नहीं, नाम की जगह सर्वनाम आ जाए तो कुछ सर्वनाम है जो बदलते हैं। थर्ड पर्सन के तो बदलते नहीं, फर्स्ट और सेकंड पर्सन के बदलते हैं। फर्स्ट को सेकंड में बदलते हैं और सेकंड पर्सन को फर्स्ट में बदलते हैं, जो मैंने आपको चार्ट में दे भी दिए। वही चार्ट आपका डब्ल्यू एच वाले में काम करता है। कल वाले ऑडियो लेक्चर में फिर मैंने आगे उससे आगे की रील आपको बताई कि डब्ल्यू एच वर्ड से पर्सन कब बनते हैं। डब्ल्यू एच वर्ड से पर्सन बनते हैं जब दिए हुए उत्तर यस या नो से प्रारंभ न होकर सब्जेक्ट से प्रारंभ हो तो डब्ल्यू एच वर्ड से बनेंगे, और डब्ल्यू एच वर्ड दिया भी होता है तो उसका सिंपल फंडा है कि बस वो जो सहायक क्रिया वाला फॉर्मूला है वही रहेगा, उससे आगे एक डब्ल्यू एच वर्ड और रख दो, यानी W H word plus सहायक क्रिया plus subject plus main verb plus object plus other plus question marks. हाँ, इसमें ये ज़रूर आपको ध्यान रखना है कि जो डब्ल्यू एच वर्ड के द्वारा पर्सन में पूछा जा रहा है उसको आपको उत्तर में से छोड़ना है। अब कौन सा डब्ल्यू एच वर्ड क्या पूछता है ये आज मैं आपको सबसे पहले बता रहा हूँ, एक लंबी लिस्ट दे रहा हूँ, ये आपको यही नहीं पैसेजों में भी हल करने में काम में आएगा। मान लो हु से पर्सन चालू है तो हु यानी कौन, व्यक्ति रूपी कर्ता को जानने के लिए हु से पर्सन बनाते हैं, तो जब भी हु से पर्सन चालू हो तो आपको उत्तर में से कर्ता को छोड़ना है। और पैसेज में जब हु से पर्सन चालू हो रहा है तो ये समझ लो किसी न किसी व्यक्ति का नाम पूछ रहा है, वो व्यक्ति पैसेज में दो चार होते नहीं, महत्वपूर्ण व्यक्ति होता है, तो उस उस व्यक्ति के नाम को हु की जगह रख दो, हु को हटा के, और वो ऐसे की वैसे एज it is लिख दो, वही उत्तर बन जाएगा आपका। तो ये पैसेज में भी काम में आते हैं। हुम, हु से थोड़ा सा आगे एक वर्ड और लग रहा है, डब्ल्यू एच ओ हु में भी और हुम में भी है, बस एम और लग रहा है। किसे किसको, ये व्यक्ति रूपी कर्म को जानने के लिए काम में आता है। वैन यानी कब, कब कह दो, जब कह दो। अब दोस्तों पैसेज में भी अगर ये आता है तो वैन से जब भी प्रश्न चालू हो तो आपको समय ढूंढ के लिखना है उत्तर में। अब यहाँ भी यही है कि समय की जानकारी के लिए वैन से प्रश्न पूछा जाता है तो आपको समय को छोड़ना होगा उत्तर में से। वेर यानी स्थान जानने के लिए, वेर यानी कहाँ या जहाँ, वोट यानी क्या, सामान्य पूछताछ की जानकारी के लिए अपन इसको काम में लेते हैं। वोट आर यू डूइंग, तुम क्या कर रहे हो। व्हाट आर यू ईटिंग, तुम क्या खा रहे हो। What are you watching on your TV, तुम अपने टीवी पे क्या देख रहे हो। वाई कारण जानने के लिए, जैसे why are you going to market, तुम बाजार क्यों जा रहे हो। Why are you going to Agra, तुम आगरा क्यों जा रहे हो।
Why are you beating the boys, तुम बच्चों को क्यों पीट रहे हो। तो ये सब डब्ल्यू एच वर्ड जरूर दुनिया के तमाम प्रश्नों का हल हमारे लिए लाते हैं। विच कौन सा या कौन सी, पसंद या चुनाव जानने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। Which dress are you like, तुम्हें कौन सी पोशाक पसंद है। हुज किसका है, किसके अधिकार जानने के लिए या संबंध जानने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। हाउ, ये डब्लू वाली फैमिली थी, आर्ट्स हैं, हैं वैसे तो बहुत सारे हैं, लेकिन मेन मेन इसमें से मैंने हाउ यानी कैसे, हाल चाल, उम्र और साधन, तीनों चीज़ें हाउ से जानी जाती है। How are you, how old are you, how many कितनी संख्या, कोष्टक में लिखी हुई है संख्या जानने के लिए दोस्तों इसका प्रयोग करते हैं। हाउ मच कितनी मात्रा, मच से तात्पर्य दोस्तों हमेशा मात्रा से होता है, हमेशा मच मीन्स मात्रा, तो मच, मच जब भी आ जाए तो इससे तात्पर्य मात्रा। हाउ फार कितनी दूर, दूरी जानने के लिए इससे प्रश्न बनाते हैं अपन। हाउ लॉन्ग कितनी अवधि, कार्य की समय की अवधि जानने के लिए, और how open कितनी बार, कार्य की आवृत्ति जानने के लिए इससे प्रश्न बनाते हैं। यहाँ बहुत सारे एग्जाम्पल मैंने आपको दिए हैं। जैसे पहला क्वेश्चन है, he wrote a letter to his sister, उसने अपने बहन के लिए एक पत्र लिखा, तो व्हाट यानी क्या लिखा, तो अब इसमें ए लेटर को आपको छोड़ना है दोस्तों। तो what did he writes to his sister, अब इसमें ही चेंज होगा नहीं, थर्ड पर्सन है। अब डिड का ही प्रयोग डब्ल्यू एच के बाद क्यों किया मैंने, क्योंकि रोट सेकंड फॉर्म है, सिंपल पास्ट टेंस है। जैसे she purchased your car yesterday, तो हुज से चालू है, तो हुज यानी कि ज़रूर कोई निर्जीव वस्तु को संबंध जाना जा रहा है योर कार का। तो whose car did she purchase your yesterday. जैसे I was looking at this book, तो who was looking at this book, तो यहाँ आई को अपन ने छोड़ा है दोस्तों इसमें, क्योंकि हु हमेशा, अ, कर्ता रूपी व्यक्ति को जानता है। I saw Sita in the garden, तो whom did you see in the garden. Formula ऊपर सूत्र जो दिया है वही होगा। डब्ल्यू एच वाट इनकी सबसे पहले खाट, डब्ल्यू एच वाट सबसे आगे आता है, फिर हेल्पिंग वर्ब, फिर सब्जेक्ट, फिर मेन वर्ब, फिर ऑब्जेक्ट प्लस अदर्स, ये फॉर्मूला तो वही है। इस तरीके से बनते चले जा रहे हैं दोस्तों। अब एक सीखने की बात क्या है इसमें, सीखने की बात ये है दोस्तों कि चार डब्ल्यू एच वर्ड ऐसे हैं जिनके तुरंत बाद हेल्पिंग वर्ब नहीं आती है। एक तो विच है, एक हुज है, दो तो ये डब्ल्यू वाले हैं, आप देख रहे होंगे मैंने यहाँ पे इनको मार्क भी कर देता हूँ आपको। एक तो विच और एक हुज, फिर दो एच वाले हैं इनमें, जैसे हाउ मैनी और हाउ मच। तो ये चार ऐसे हैं जिनके तुरंत बाद सहायक क्रिया नहीं आती, इनके तुरंत बाद आपको ऑब्जेक्ट मिलेगा और हेल्पिंग वर्ब को तीसरे स्थान पे लाना पड़ेगा। इसका फॉर्मूला भी दे रखा है मैंने, विच, हुज या हाउ मैनी, हाउ मच, जो भी पहले है उसको रख दो, प्लस ऑब्जेक्ट, हेल्पिंग वर्ब तीसरे स्थान पे आ जाती है। टोटल चौदह डब्ल्यू एच वर्ड है, उनमें से दस में तो हेल्पिंग वर्ब तुरंत बाद आती है, फिर ये चार में तीसरे नंबर पे आती है, फिर मेन वर्ब, अदर्स और क्वेश्चन मार्क्स। देखें आप एग्जाम्पल से समझें। जैसे I like mango most, तो इसमें विच से चालू है, तो विच फ्रूट, फ्रूट ऑब्जेक्ट आ गया इसमें। तो अब इसमें डू जो है लाइक फर्स्ट फॉर्म में आई के साथ एस सी एस नहीं लगेगा क्योंकि आई को बहुवचन माना गया है। Which fruit do you like most, तो इसमें डू है जो तीसरे नंबर पे जा रही है दोस्तों। इसमें आप देखो इसमें दूसरे नंबर पे ऑब्जेक्ट आ गया। ऐसे ही अगर आप नीचे वाले सेंटेंस में देखोगे I sold ten scooter yesterday, मैंने कल दस स्कूटर बेचे, तो हाउ मेनी स्कूटर्स, अब इसमें आपने देखा होगा कि स्कूटर्स दूसरे नंबर पे है, जो डिड है वो तीसरे नंबर पे आ गई आपकी। तो इससे आप समझ सकते हो दोस्तों कि इन चार में तुरंत डब्ल्यू एच वर्ड के तुरंत बाद सहायक क्रिया नहीं आती है। एक हाउ मच मिल्क डिड, अब जैसे एक है ही, ये एग्जाम्पल है आपका, he drank two kilogram milk in the morning, वो दिन सुबह दो किलो दूध पीता है। तो ये हाउ मच से चालू है तो इसके तुरंत बाद मिल्क आ रहा है दोस्तों आपका। कहने का तात्पर्य यह है कि मिल्क आ रहा है तो आपका हेल्पिंग वर्ब तीसरे स्थान पे आ रही है, इसको ध्यान से समझे इस बात को। तो इन जो चार डब्ल्यू एच वर्ड है इनके तुरंत बाद कभी भी हेल्पिंग वर्ब नहीं आती है। और ये चारों बार बार मैं आपको बता रहा हूँ, एक विच है, एक हुज है, एक हाउ मैनी, एक हाउ मच, इनके तुरंत बाद ऑब्जेक्ट आता है और हेल्पिंग वर्ब तीसरे नंबर पे आती है। ये जो सूत्र मैंने लिखा है यहाँ पे, ये सूत्र आपको समझना पड़ेगा। इस सूत्र के अकॉर्डिंग आपको सूत्र कौन सा सर, तो ये देखो ये लिखा है इन इस सूत्र में, इस सूत्र को मैंने लाइन करी है इसके नीचे। इस सूत्र को आपको देखना पड़ेगा बार बार और समझना पड़ेगा। और इसके बाद मैं आपको एक्सरसाइज भी डालूंगा, इसको आपको हल करना है। इसे एक्सरसाइज रिमिक्स होगी, कुछ शुरू में सहायक क्रिया वाली होगी, फिर डब्ल्यू एच वर्ड वाली होगी। अगर किसी को समझ में नहीं आए तो मेरा पीछे का ऑडियो लेक्चर फिर से सुन सकता है, सुन के करें। फिर मैंने नोट्स भी आपको दिए हैं जो इतने सिंपल तरीके से दिए हैं कि आपसे गलती नहीं होगी। अगर कोई उन नोट्सों को भी समझने का प्रयास करेगा, दो बार मेरे ऑडियो को सुने और फिर मेरे नोट्स को देखें तो आराम से एक एक चीज़ क्लियर है दोस्तों। Okay, go ahead, best of luck.